नमस्कार विद्यार्थिमित्रो, धुरण नव, विषैं हिंधी, विषैं पाठ पंदर, दाजिव, विद्यार्थिमित्रो दाजिव एटले मोटा भाई, चेम लेक्क छे, शेकर जोसी, तो विद्यार्थिमित्रो, आपना थोलोक पाड़ छे, आपड़ गयो वीडियो मा अब्यास करे चुक्या ची तो आज आपड़ जया पोचिया ची त्याती पातनी सरुवात करे चुँ तो विद्यार्थे मित्रो गया वीडियो मा आपड़ जोई तो के जग्दिस बाबुए पेला नव दस उरसना बालक ने नाम पूछियो तो पाड़ा के मदन नाम आपईू पढ़ी पाड़ी विश्तार मा रहा नो की तो के अलमोड़ा पाड़ी विश्तार मा रहू छू तो ने अलमोड़ा पाड़ी विश्तार मा कया गाम मा तो त्या मोहन अलमदन अटकी जाई छे त्या थी आपड़े पन पाड़ अटकावे दिदो तो अलो मदने येना गामनू इस प्रस्टन ने उसे संकोच में डाल दिया कि जारत जगदिस बाबु ये इमने एवू पूछियू कि अलमोडा मां पहाद मुल्डा पहादी विस्तार मां तारा गामनुनमसी उले संकोच उले एवी कोई खबर पड़ती नो आती सायद अपने गाउ की निराली संगना के कारण उसे संकोच हुआ येना गामनी कोई खोटी छाप हसे इने कारण ये कदाच पोचे सरम अनो बहुत हुआ हसे संकोच यानी सरम इस कारण टालता हुआ साहब बोला वहाँ तो दूरे साहब अलमोडा से पंदर विस्त मिलोगा ये वात ने टाडता कही हुआ साहब ये तो बहुत दूर छे अलमोडाती लगवग पंदर विस्त मिलोमिलोमिलोमिल ये वो दूर थाई फिर भी नाम तो कोच होगा ही जगदिस बाबुने जोर दे कर पूचे जगदिस बाबु ये जोर दे ने पूचे चता पन नाम तो सरम अनुभोता ये कहे छे जगदिस बाबु के चेहरे पर पूती हुई एका की पन की साही दूर हो गई जगदिस बाबुने चेहरा उपजे देखा तो अक्केला पणूँ छे एकला पणूँ छे ये दूर थे गई हुँ जब उन्होंने मुस्कुरा कर मदन को बताया कि वे भी उसके निकट वर्ति गाउ के रहने वाले हैं कि चेहरे एमने पन चकदिस बाबुने हस्ता हस्ता मदन ने कही हुँ कि पोते पन त्यानी निकट वर्ति लब पासे नाच गामना रहवा वाड़ा छे तो लगा चेसे प् पोतानों कोक मरे गियो एवा आनन थी ताने हमनाच मदनना हाथ मरी ट्रे चेमा चाले नाई हो तो एक ट्रे अचे निचे पड़ी जाए उसके मूंसे सब्द निकल चा कर भी न निकल सके मदन बोलवा जातो तो छत्या अपन कहीं बोली सक्यों नहीं खोया खोया से वह अपने अतित को फिर लोट-लोट कर देखने के परेयत न करने अनै पोता ना वीचेरों मा खोया अतित फेले भुतकाड पोता ना भुतकाड ने फरी कई याद करतो है यहो इमने आभास ठयो तिक देले सवाही याद करतो है तो यह गाव, पाहड़िया, नदी, इजा, बाबा, दिदी, पुली, डाजीू मदन को चक्दिस बाबु के रूप में किसकी छाया निकर जान पड़े मदन ने चक्दिस बाबुना रूप में कोनी छाया नजिक पड़े के जग्दिस बाबुना रूप में पोता ना परिवार ना जे सब्यों से इमाती कोने जोवे छे लए इजा जग्दिस बाबुनी यंदे पोता नी महाता ने जोवे छे नई बाबा एना पिता जी ने जोवे छे तो के नई दिदी एना मोटा बहन ने जोवे छे नहीं, डाजियो, हाँ डाजियो, जग्दिस बाबुनी अंदर मदन एमना मोटा भाई ने जुविया छे, कि मने मारा मोटा भाई मड़ी गया दो-चार ही दिनों में मदन और जग्दिस बाबु के बीच अजनभी पन की खाई दूर हो गई बेचार दिवस मत, चे बनने एक बिजाना ओड़ाकता ना थे, यहने खाई छे बेचार दिमत दूर थे गे टेबल पर बेट्टे ही मदन का स्वर सुने देता, टेबल पर बेशे ताज मदन ना ओवाज समड़े दाजियो जह हिंद दाजियो आतो ठंड बहुत है, दाजियो ले मोटा भाई, मोटा भाई आते ठंडी बहुत है, दाजियो क्या यहाँ भी यू पढ़ेगा, लेक्सों आहें आपने परवाडी पहाडी विस्ता चे निया बरब पढ़ तो आहें ठंडी ठंडी चे तो बरब पढ़ से, दाजिय हम चक्दिश बाबु साथे मदन जे वात चीत करतो हुए त्यारे एवामा कोई बोई लचोकरा यह आवाज आवे और मदन उस आवाज की प्रती धुनी पहुंचने जे पहले वहां पहुंच जाते मोद मदन जे आवाज आवे एदले तरत अच यह त्या च्यांती आवाज वगर फिर आचे चाते जाते चग्दिश बाबु से बुत्ता दाजियों कोई चीछ अने जिया जीह सब्दकों उतने ही आतूर्ता और लगन से दोई रहा था चितनी आतूर्ता से बहुत दिनों के बाद मिलने पर कभी मा अपने बेटे को चूमती है अन्य एदाजियु सब्द तो इतला भाव थी एतली लागने थी बोलता कि जह जहने कोई माता चे पोता ना दिकराने लांबा समय पची मढती ओए अन्य एने गड़े लगारती ओए एवा भाव थी एदाजियु सब्द बोलता हा तो कूछ दिनों के बाद जगदिस बाबु का एका की पन दूर हो गये जगदिस बाबु जो एकला पनू छे ये दूर थे गयो उन्हें अब चोक काफे ही नहीं सारा सहर अपने पन के रंग में रंगा हो असा लगने लग पची पेलो चोक ये काफे द नहीं आखु सहर पोता नू छे ये वो दल्थवा लागयो पर अब उन्हें यहां बार-बार डाजियो कर लाना अच्छा नहीं लगता पर तो चकदिस बाबु ने सूथ कि मदन छे ये वारे-वारे डाजियो के है ये ये मने गम तो न आतो और वहां मदन था कि दूसरी टेबल से भी दाजियो अन्हें पेलो मदन था ये बीजा टेबल ये थी निए दाजियो ये कहतो मदन इधर आओ आया दाजियो आओ मोटा भाई दाजियो सब्द की आवरोती पर जग्दिस बाबु के मध्यम वर्गय संस्कार जाग उठे अन्हे दाजियो सब्द बोलवा थी जग्दिस बाबु ने जे मध्यम वर्गय संस्कार चे ये बोल उठे गे अन्हे अपन वत की पतली दोरी अहम की तेज धार से आगे टिक ने अहंकार जाएगो तेले ने चक्दिस बाबुए मदने ने कि जाएछे के बारे मने दाजियो कोई ने न बोलावले पोताना पणानी चे अहंकार अभिमाननी आगण चे पोताना पणानों सबन चे एटकी सक्यों नहीं क्यों धाजियों चाए लाउ microwave कि चा लाउ चाएने तेकिमार दाजियों धाजियों क्या छिलाते रहेते हो दिन रहती चान ए जो तो पातो आखो दीवस रात तूंजियों दाजियों यहीं सुों watch लैराग तो छे यहाना जगदिस बाबु पहलावने कोहें जगदिश बाबु पेला मदर ने खिजाई छे सामाटे अभिमान तू कि मने आप बतानी सामें किये इस मने योग्य लागतू नरी सारू लागतू न थी इतले जगदिस बाबु का मूर क्रोध के कारन तम तमास गया जगदिस बाबुनों मूख छे एक रोधने का ने लाल थाई गयो सब्दों पर अधिका नहीं रहा सका अन्हें सब्दों पर पोतान अधिका रही सक्या नहीं मदन प्रिष्टीज का अर्थ समझ सक्या या नहीं वहाँ भी उन्हें ध्यान नहीं रहा मदन प्रिष्टीज एक ले सू ये समझी सक्कियों के ने ये पर एमने कहीं खबर पड़ी ने पर मदन बीना समझ जाए सब कुछ समझ गया था ये नो अवाज अज ये नो हावभाव अज ये वो होतों के जेना पर थी मदन बधिवात समझी जाई छे मदन को जगदिस बाबू के व्यवार से गहरी चोट लगे मदन ने जगदिस बाबू जेरे खिजाई छे इनी उपर क्रोध करे छे त्यारे इमने खुबज आगात लागे छे गहरी चोट लगना आगात लागे छे मेनेजर से सिर्दद का बहाना कर वहां घुटनों में सर दे कोठरी में सिसक्या पर रोता रहा पर मेनेजर एक काफेना जे मेनेजर साहिब छे एने माथू दुखावानू बहानू सिर्दद माथा मा दुखे छे ये वो बहानों करी औने पोटाना गोठनों पर पोटानों माथू राकी औने एक चुपडी माँ एक कोठडी माँ जै औने रडवा लागे छे घर गाउं से दूर एसी परिस्तिती में मदन का चक्दिस बाबु के प्रती आत्मियता प्रदेशन स्वभाई गेता है अने घर अने दूर घरती खुब दूर जै पोटानों कोई न थे एवी जग्याए चक्दिस बाबु जी अंदर न पोटाना मोटा भाई जोयाचे अने डाजियों के न बोलाओ तो अने जै आत्मियता पोटाना आगात लागे छे अने जै रडवू आवे छे इस वाभावी के तो इसी कारण आज प्रवासी जीवन में पहली बार उसे लगा कि जैसे किसी ने उसे इजा की गोदी से बाबा की बाहो से और दिदी की आचल से की छायां से बल पुरूर खिच लियाओ आम पोटाना प्रवासी जीवन में एने पहली वार एवू लागियो के जाने कोई पोटाने माताना खोडा माथी एनना पिताना बाहो माथी के दिदीना आचल माथी बढ़ पुरूर वाग चबज जिस्ते दे कोई खेची गई होए एवी एवने अनुभो थेयो परन्तु भावुकता स्थाई नहीं हो सके परन्तु जैनी लागणी चे एथियां टकी सकी नहीं रो लेने पर अंतर की घुमडती वेदिना की आखो की रा बाहर निकल लेने पर मनुश्यको निस्से करता है यह भावुक सड़ो की अपेकसा अधिक विवेक पूर्ण होते हैं कि जारे कोई मानस चे एए पोतानी आखोनी बहार जारे आसू आवि जयाईछे यह यह अंदर नी लागणी चे यह जारे बहार आवे चे वेदिना एनी लागणी छे जर आखोमा आशू सुरूपे बाहर निकरे जाई छे तेरे ये नकी करी दिया छे क्या मानस चे ए पोतानी लागणी नीक्षणों छे एनी अपेक्साओ खुबच जिती और खुबच विवेक पूर्णा रिते ए वोतानी लागणी ओ थी ए व्यक्त पोताना काम मा लागणी जाई छे दूसरे दिन केफे में जाते हुए अचानक ये जगदिस बाबु की भेट बचपन के सवपाथी हिमन से हो गए और बीजे दिव से काफे मा जता अचानक जगदिस बाबुनी भेट छे इने पोताना बारपणनों मेत्रा छे इमने हिमन्त बारपणनों मेत्रा मड़े जाई छे काफे महें पहुचकर जगदिस बाबुने इसारे से मदन को बूलाया पर अवे जतो पर आवकते इसाराती बोलावे छे पर छता जगदिस बाबुने एवू थाई छे दूसरी बार बुलाने पर मदन आया बिजीवर बोलावियो तेरे मदन आवे छे आट उसके मुँपर वह मुस्कान ना थी जवे इना चेहरा पर पेला जिवा हासी आतू नहीं और नहीं उसके क्या लाव उलाजियो वहां का सुलाव मोटा भाई एम पर ने बोलियो नेकेम केने ना पाड़ी इनी पर क्रोध किरो माटे सुयम चक्दिस बाबु को उन्हें कहना पड़ा दो चाई दो अमलेट सामे थी चक्दिस बाबु एमने केहवू पड़ियो के बे चा अने बे अमलेट तब भी लाया दाजियो केनी आकी अपेकसा लाया साब काका वहां चल दिया मानों दोनों आव परजेद होगे त्यारे पन लाया दाजियो ए अपेकसा राकिया थी छता पन ए मदन लाया साहेब यहुँ कई अने त्यादी चालियो गई हो जाने बन्ने एक कजक्षन नी अंदर बन्ने एक बीजादी अजानिया थाई गया होई यहुँ अवे मुद्धान पन वर्तन करवा लागे छे सायद पहाद यह का है एमद ने अनुमान लगा के बुचा के कदाच यह बाड़क छे यह पहाडी विस्तानों छे यह अनुमान लगा रता एमद पोछियो हाँ रुखा जवाब देकर दिया चगदिस बाबु और वर्तालाप का विसाई बढ़ल दिया हाँ मदन हाँ पाड़ी यह तरज जवाब दिदो जगदिस बाबु यह तरज पोटाने वार्चितनों विसेशे यह बढ़लावी दिया चे मदन चाय लेकर आया था मदन चाय लेने आवी गयो क्या नाम है तुम्हारा लड़के हेमन्त पूछिया चे कि सुन नाम से तुम्हारा लड़क निमन्त ने अहसान चठाने की गरत से बुचा है मैंने इमन्त यह मने सारा भाव थी है पूछिया चे कुछ अक्षणों के लिए टेबुन पर गंबिर मोन चा गया थोड़ा अक्षणों थोड़ी मिनीटों मदन कई बोलियो नहीं चकदि बाबु तो यह पूल यह जे चानी प्याली हो छे एनी सामों जोता रहिया मदन की आखों के सामने विगत स्मृतिया गुमने लगिया मदन नी आखोंने सामे चकदिस बाबु यह पेला जे वेवार होता सारा वेवार होता यह चे यह हमने नजहनी सामे चे यह आवा लागिय जग्दिस बाबु का एक दिन एसे ही नाम पूछिना फिर दाजियो अपने को कल थोड़ा ही खाया एक दिन थोड़ा किसी प्रेश्टिज का ख्याल नहीं रहा तुमें जग्दिस बाबु का एक दिन नाम पूछियो तुमें आजे थोड़ो खादू मोटा बै अवा प्रेम भड़िया लागनी भड़िया सबन्द और पचे एक दिन एवो पन आवियो कि जग्दिस बाबु ने कोई नियाबरू नो विचार आवे के ने प्रेश्टिज नो ख्याल छे के ने लाम बन्य वर्तन याद आवे छे चग्दिस बाबु ने आखे उठा कर मदन की ओर देखा उने लगा जेसे अभी वह जवाला मूखी सा फूट पड़ेगा और के स्वर से दूराया क्या नाम है तुम्हारा यह मन ते फरी पाचु जणवा मत यहने कई हो कि तमारू नाम सूचें बोई करते हैं साब मुझे कहीं बोई चोकरों कई ने मनाई बोला आवे छे और संक्षिब और टुकमा उत्तर आपी ने वह मोड़ गया पाचर फड़ी ज हो गया देना आवेसमा कुरोध मा एननों चेरो लाल थे छता पर कुबर सुन्दर लागतों अटों विद्यार्थी मेत्रों यह खुबत सरस्मारे नों पार्टन आपड़ा उभ्यास करियो के वे आत्मिया चेर आघात लागे छे तिनी साथे आत्मियाता ती केड़वाई ज आकार्ब शच विद्यार्थी मेत्रों विद्यार्थे मेत्रों ईहनते स्वाधे मां प्रश्न ब इजो अने चेक वाकियामा उत्रया बत्रों ना अन्य त्रीजुव प्रश्ण छे सविस्तार उतर चार चार ने तन साथ प्रश्ण आपड़े होंवर्ग में सारा आक्सर लखवाने छे